यदि आपने भी Munger university के अंतर्गत यूजी सेमेस्टर वन चौबीस टू अट्ठाईस में एडमिशन के लिए ऑनलाइन अप्लाई किए थे और यदि आप लोग स्पॉट एडमिशन के तहत एडमिशन नहीं ले पाए थे तो आप सभी के लिए एक बड़ी अपडेट है। फिर से आप सभी लोगों के लिए स्पॉट एडमिशन की प्रक्रिया है वो जारी कर दिया गया है। यानी कि जो भी वैसे स्टूडेंट है जो स्पॉट एडमिशन के तहत अपना एडमिशन नहीं करवा पाए थे तो वे सभी लोग अपना फिर से सीट को बुक करते हुए अपना एडमिशन करा सकते हैं, जिसको लेकर के ऑफिशियली नोटिफिकेशन आ चुकी है। तो आइए देखते हैं कि किस प्रकार से आप सभी लोग अपने सीट को बुक करते हुए आप लोग एडमिशन ले सकते हैं। साथ साथ कब से कब तक आप लोग का बुकिंग का प्रोसेस की प्रक्रिया रखी गई है। साथ साथ वैसे स्टूडेंट चौबीस टू अट्ठाईस वाले जो कि यहाँ पे एडमिशन करा लिए हैं और वे सोच रहे हैं कि इसका जो भी रजिस्ट्रेशन है वो कब से होगा, हो गया है या फिर आप लोग का कब से लिया जाएगा रजिस्ट्रेशन, इसके बारे में बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो यहाँ पे जानना चाहते हैं। तो इस वीडियो में इसके रिगार्डिंग भी हम आप लोग को जानकारी देंगे। तो सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा। तो सबसे पहले मैं आपसे वो दिखाना चाहूँगा कि ये यहाँ पे आप सभी लोग देख सकते हैं, ये Munger university के द्वारा ही ऑफिशियल नोटिफिकेशन 2 जुलाई 2024 को जारी किया गया है। इसमें देख सकते हैं साफ तौर पर बताया गया कि सीबीएसई सेमेस्टर वन चौबीस टू अट्ठाईस में ऑन स्पॉट नामांकन के लिए तीन सात दो हज़ार चौबीस बुधवार से ग्यारह बजे से चार सात दो हज़ार चौबीस गुरुवार तक तिथि विस्तारित की जाती है। आवेदन कर चुके छात्र छात्राएँ उक्त तिथि तक नामांकन ले सकते हैं। इस दौरान छात्र नए आवेदन कर स्पॉट सीट बुकिंग करते हुए नामांकन करा सकते हैं। वैसे स्टूडेंट जो इसमें रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाए हैं तो वे भी इसमें न्यू रजिस्ट्रेशन करते हुए अपना एक हज़ार रुपये का जो पेमेंट है वो करेंगे और एक हज़ार का पेमेंट करते ही आप लोग का सीट बुकिंग करने का जो भी लिंक है वो एक्टिव हो जाएगा और वहाँ पे आप लोग यहाँ पे सीट को बुक करते हुए जिस भी कॉलेज में सीट को बुक करेंगे वहाँ पे चौबीस घंटे के अंदर आप लोग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा लेंगे। ये सारे डॉक्यूमेंट है और एडमिशन की प्रक्रिया वो सारे प्रक्रिया को फॉलो करते हुए एडमिशन करा सकते हैं। इसके लिए आप लोग को सीट कैसे बुकिंग करना है, किस प्रकार से सीट को लॉक करना है, इस पर मैं आप लोग को वीडियो बना चुका हूँ। वो वीडियो नहीं देखे तो जा करके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ, वहाँ से जा करके चेकआउट कर सकते। वहीं बात कर लेते हैं वैसे स्टूडेंट के बारे में जो एडमिशन करा लिए हैं और रजिस्ट्रेशन के बारे में पूछ रहे थे कि हमारा जो भी रजिस्ट्रेशन है वो कब से होगा या फिर हो चुका है क्या। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग का शेड्यूल चौबीस टू अट्ठाईस वाला जो जारी किया गया था, रजिस्ट्रेशन का जो भी डेट है उनतीस छः दो हज़ार चौबीस से लेकर के छः सात दो हज़ार चौबीस तक रखी गई थी। लेकिन हम आपसे वो बता दें कि, कि इनका जो भी रजिस्ट्रेशन है वो अभी नहीं हुआ है चौबीस टू अट्ठाईस वाले का। जब तक कि इनका जो भी एडमिशन की प्रक्रिया सभी का कंप्लीट नहीं हो जाता है तब तक आप लोग का रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू नहीं की जाएगी। अभी स्पॉट एडमिशन की प्रक्रिया ली जाएगी। यहाँ पे देख सकते हैं स्पॉट एडमिशन का जो भी डेट है मैंने आप लोग को बताया अभी चार जुलाई तक चलने वाली है। तो इसके बाद ही आप लोग का स्पॉट एडमिशन की प्रक्रिया सॉरी इसके बाद ही आप लोग का रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया शुरू की जाएगी। हम आपसे को बताएं कि रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया जैसे ही शुरू की जाएगी तो इनको लेकर के नया जो भी नोटिस नोटिस है वो जारी किया जाएगा। उसमें आप लोग का रजिस्ट्रेशन की पूरी प्रक्रिया बताई जाएगी कि किस प्रकार से आप सभी लोग रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं और कितना फ़ी लगेगा रजिस्ट्रेशन में, वो सारे डिटेल के लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी की गई है, जो कि अभी जारी नहीं की गई है, वो जारी किया जाएगा। तो आप सभी लोग हमारे साथ जुड़ के रहें, जो भी अपडेट आएगा रजिस्ट्रेशन को लेकर के या फिर जो भी आगे अपडेट आएगा वो आप लोग को अपडेट यहाँ पे मिल जाएगा। और।